आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है नर्मदापुरम ज़िले की चिट्ठी। आलेख तनुज तिवारी का। वाचक पूर्वा त्रिवेदी। महाकालेश्वर महादेव मंदिर उज्जैन में 11 अक्टूबर को आयोजित हो रहे महोत्सव के उपलक्ष्य में नर्मदापुरम भी शिवमय होने जा रहा है। महाकाल लोक लोकार्पण समारोह में प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के उज्जैन आगमन पर नर्मदापुरम ज़िले के प्रसिद्ध शिवालयों में भी उत्सव मनाया जाएगा। 11 अक्टूबर को सेठानी घाट दीपमालाओं से जगमगाएगा। नर्मदा के तट स्थित प्रसिद्ध काले महादेव मंदिर में देवाधिदेव महादेव की महाआरती होगी। इसके अलावा सभी शिवालयों में विशेष साज सज्जा की जा रही है। संत, महंत, पंडित, पुजारियों के साथ ही शिव भक्तों में विशेष उत्साह देखा जा रहा है। इसी श्रृंखला में पचमढ़ी में भी विशेष महोत्सव मनाया जाएगा। पचमढ़ी के सभी प्रसिद्ध महादेव स्थलों पर पूजन, अर्चन, महारुद्राभिषेक और महाआरती के साथ ही अन्य धार्मिक और सांस्कृतिक कार्यक्रम होंगे। नर्मदापुरम में कुछ दिनों पूर्व अक्षय ऊर्जा दिवस पर विज्ञान प्रसारक ने ऊर्जा के महत्व और उसके संरक्षण के लिए ग्रामीण क्षेत्र में जन जागरूकता अभियान चलाया गया। इस दौरान पर्यावरण संरक्षण में भागीदारी करने और ऊर्जा संरक्षण के उद्देश्य से लोगों को प्रोत्साहित किया गया। ज़िले के मुहासा माखन नगर औद्योगिक कॉरिडोर में आइनॉक्स ऑक्सीजन प्लांट 48 करोड़ 90 लाख की अनुमानित लागत से 132 केवी का नया अति उच्च दाब विद्युत सब स्टेशन तैयार किया गया है। तिरसठ एमवी क्षमता के साथ इसे ह्यूमन मशीन इंटरफेस तकनीक के ज़रिए जबलपुर कंट्रोल रूम से रिमोट द्वारा ऊर्जाकृत किया गया। प्रदेश में ढीमर खेड़ा कटने के बाद रिमोट से ऊर्जाकृत होने वाला 132 केवी का यह दूसरा अति उच्च दाब का सब स्टेशन है। इस सब स्टेशन से माखन नगर के 30 गाँवों के करीब 4000 घरेलू और कृषि विद्युत उपभोक्ताओं को भी न्यूनतम व्यवधान के साथ गुणवत्तापूर्ण विद्युत आपूर्ति उपलब्ध रहेगी। ज़िले के आदिवासी बहुल में वर्षों से चली आ रही गंभीर अनुवांशिक बीमारी सिकल सेल के फैलाव को रोकने के लिए केसला विकासखंड में जागरूकता गतिविधियाँ संचालित की जा रही हैं। कार्यक्रम के तहत हाल ही में एकलव्य आदिवासी विद्यालय भरगदा में पोस्टर मॉडल क्विज के माध्यम से सिकल सेल रोग के फैलाव पर वैज्ञानिक तथ्यों से अवगत कराया गया। बहरहाल, जागरूकता कार्यक्रम में सिकल सेल के लक्षण, उपचार और फैलाव को रोकने की जानकारी दी जा रही है। ज़िले में विधानसभा में वोटर को आधार से लिंक करने का काम तेज़ी से चल रहा है। बीएलओ ने वोटरों के घर घर जाकर सुबह शाम संपर्क कर उनके आधार कार्ड को वोटर आईडी से लिंक करवाया और शत प्रतिशत पिपरिया विधानसभा में उत्कृष्ट लक्ष्य हासिल किया। नर्मदापुरम ज़िले में अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस अवसर पर विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए गए। महाविद्यालयों और स्कूलों में वरिष्ठ नागरिकों के लिए आनंद मेले का आयोजन किया गया। वहीं विभिन्न प्रतियोगिताओं के साथ दादी की रसोई थीम पर कुकिंग प्रतियोगिता भी आयोजित की गई। नशे के खिलाफ पूरे समाज को जागरूक करने के लिए गांधी जयंती 2 अक्टूबर से पूरे जिले में ग्राम और नगरीय विकास स्तर पर नशा मुक्ति अभियान चलाए जाने के लिए ग्राम सभाओं का आयोजन किया जा रहा है। इस दौरान नशा मुक्ति अभियान में पहले नशे के आदी रहे और अब नशा मुक्त हो चुके लोगों के प्रेरणादायी अनुभव भी साझा किए जा रहे हैं। हाल ही में नर्मदापुरम जिले को मध्य प्रदेश में ओडीएफ प्लस ठोस और तरल अपशिष्ट प्रबंधन में प्रदेश में पहला स्थान पाने पर दिल्ली में सम्मानित किया गया। गांधी जयंती के अवसर पर भारत सरकार ने स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत उत्कृष्ट कार्य करने वाले जिलों को सम्मानित किया। दिल्ली में आयोजित कार्यक्रम में केंद्रीय कैबिनेट जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत, कैबिनेट मंत्री गिरिराज सिंह और केंद्रीय जल शक्ति राज्य मंत्री प्रहलाद पटेल ने नर्मदापुरम जिला पंचायत सीईओ मनोज सायराम को पुरस्कृत कर सम्मानित किया। नर्मदापुरम जिले में भी नवरात्र का पर्व आस्था और हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। रामनवमी पर दुर्गा काली प्रतिमाओं का चल समारोह मुख्य मार्गों से निकाला गया। वहीं दशहरा पर्व पर शहर के दशहरा मैदान में रावण, कुंभकर्ण, मेघनाथ के पुतलों का दहन किया गया। प्रतिमाओं का विसर्जन हर्बल पार्क कृत्रिम कुंड में किया गया। नर्मदापुरम में आज शरद पूर्णिमा के अवसर पर सेठानी घाट पर मां नर्मदा की महाआरती होगी। इसके बाद खीर का प्रसाद वितरित किया जाएगा। शरद पूर्णिमा पर अन्य घाटों और जगह जगह प्रसाद के रूप में खीर, दूध, औषधि आदि का भी वितरण किया जाएगा। इसी के साथ नर्मदापुरम जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।